हलो एवरिवान तो मैं आज आप लोगों से एक अनुफियल एक्सपेरियेंस अपने श्यार करने वाली हूँ तो आज मैं आ गई हूँ यारपोर्ट पे देख रही है थुरह से सन्नाटा है यारपोर्ट में लोग उतने ज्यादा नहीं है कि देचोने ही लोग है जो शॉप्स थे वो भी बंदी है लगभग दो तीन ही खुले हुए है सो अब देख रहे हैं लोग उतने ज्यादा नहीं है सभी के मन में थोड़ा सा डर है थोड़ा सा कॉफ है बिकाउस आफ इस पैंडरमिक कोविड-9 पहले मैं जब ट्रेवल करती थी थोड़ा एक्साइटमेंट रहती थी लेकिन आज हो चेंज हो चुका है तो यह एरपोर्ट के तरफ से मुझे पी-पी किट मिला है मैंने अपना फेस मास्क से ठक लिया है हातों में गलवस है पूरी सेफटी का ध्यान रखा गया है मुझे फेस शिल्ड भी मिली है सारी अत्रियों ने अपना फेस शिल्ड पी-पी किट पहन लिया है और अभी हम लोग प्लेन की तरफ बढ़ रहे हैं अभी मैं बैट चुकी हूँ प्लेन के अंदर मिक्स फेलिंग है थोड़ा सा दुख है थोड़ा सा खुशी भी है एक्साइट्मिंट भी है और डर भी है मुझे अपने आपको एक्शुली एस्ट्रोनोट या डॉक्टर की जैसा ही लग रहा है तो अभी हम लोग टेक आफ के लिए तयार है अभी फ्लाइट टेक आफ करन है तो यह हम लोग चलिए उड़ चले अपने डेस्टिनेशन की तरफ तो मेरे जर्णी है लगभग एक खंटा पनरा मिनिट लगे का इस चर्णी में लगभग सी लेविल से 25,000 फीट ओपर हम लोग उटने वाले हैं और चारे तरफ क्लाउट सी क्लाउट जैसे क्लाउट का मेला लगा हुआ है फ्लाइट में एर होस्टेज जो थे वो घुजर पैसेंजर को काफी अच्छे से ख्याल दिख रहे थे और यह हम लोगों का फ्लाइट लेंड हो चुकी थी पाइलेट काफी कूल थे बहुत अच्छे से लेंड करवाया हम लोगों को मौनसुन का सिजन था तोरह से डिस्टरबंस था लेकिन बहुत अच्छे से उन्होंने हंडिल कर लिया तो यह मेरा जर्णी अभी खतम हो रही है मैंने भगवान जी को शुक्रिया अदा किया थैंक यू गॉड तो ऐसी वीडियो लेके मैं आप लोगों के सामने हाजिर होती रहूंगी तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मेरे चैनल को थैंक यू सो म को जो है